अश्लील चैटिंग वायरल होने के बाद भाजपा ने अपने संभागीय संगठन मंत्री प्रदीप को बाहर का रास्ता दिखा दिया है, लेकिन पार्टी को अब भी शर्मसार होना पड़ रहा है। फेसबुक के मैसेंजर में भाजपा नेता और युवक के बीच की हुई गंदी बातों के स्क्रीनशॉट वायरल होने के बाद किरकिरी बढ़ गई है। कोई नवाब कहकर मजाक उड़ा रहा है तो कोई उन्हें शाही शौक वाला ताना मार रहा है। बताया जा रहा है कि जो चैट वायरल हुई है वो कुछ महीनों पुरानी है। अफवाह तो ये भी है कि नेता और युवक के आपत्तिजनक फोटो और वीडियो भी हैं। घमासान इस बात की पुष्टि नहीं करता है, लेकिन अप्राकृतिक कृत्य की बातें भी कही जा रही हैं। वायरल चैट में युवक नेता की मसाज और उन्हें किस करने की बात कर रहा है। नेता भी उसे जवाब में आई लव you to कह रहे हैं। जोशी भाजपा के उन नेताओं में हैं जो फिजूल खर्ची के खिलाफ अक्सर बोलते रहते थे। दो साल पहले सांसद विधायक के जन्मदिन पर लगे होर्डिंग्स को लेकर डॉगी का फोटो डालकर खर्च पर तंज किया था। फेसबुक पोस्ट के बाद टकराव की स्थिति भी बनी थी, लेकिन जोशी अपनी बात पर कायम रहे। हाल ही में वे अमरनाथ यात्रा से लौटे हैं, सोशल मीडिया पर सक्रिय रहते हैं। ये भी कहा जा रहा है कि उन्हीं की पार्टी के कुछ नेताओं से उनकी खटपट चल रही थी। जो चैट वायरल हुई है उसे साजिश के तहत किया गया है, भीतरघात का शक जताया जा रहा है। कांग्रेस प्रवक्ता नरेंद्र सलूजा ने ट्वीट के जरिए चुटकी ली है। उन्होंने लिखा कि चाल चरित्र और चेहरे की बात करने वाली भाजपा की रोज ही असलियत उजागर हो रही है। उज्जैन के संभागीय संगठन मंत्री प्रदीप जोशी ने पूर्व वित्त मंत्री राघव जी द्वारा गाए गए गाने को जिंदा कर दिया है। आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ, अब जोशी भी गुनगुना रहे हैं। कांग्रेस के एक और नेता के के मिश्रा ने ट्वीट किया कि देश में बारिश के दौरान कई प्रांतों में प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, किंतु मध्य प्रदेश में हमेशा प्राकृतिक आपदाएं आ जाती हैं। राघव जी भाई के बाद प्रदीप जी जोशी भाई मौसम वैज्ञानिकों से जानना होगा, अब कोई आपदा तो नहीं है। जोशी के मामले में कांग्रेस हमलावर हो गई है। उन्होंने मुख्यमंत्री कमलनाथ से मामले की जांच करने की गुजारिश की है। ये भी आशंका जताई जा रही है कि जिस युवक के साथ जोशी का चैट वायरल हुआ है उस युवक को मार दिया गया है और लाश गायब कर दी गई है। मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रदेश सचिव राकेश सिंह यादव ने पत्रकार वार्ता में कहा कि जिस लड़के को यौन शोषण का शिकार बनाकर उपयोग किया गया है उसने सारे मामले का खुलासा करने का निर्णय लिया था, लेकिन घटना उजागर करने के पहले ही उस लड़के और उसके परिवार को गायब कर दिया गया है। बीस दिन से उनकी कोई खबर नहीं है। आशंका इस बात की भी जताई जा रही है कि उस लड़के को मारकर लाश ठिकाने लगा दी गई है। यादव ने मुख्यमंत्री कमलनाथ को पत्र लिखकर मामले में दखल देने को कहा है। मोबाइल जब्त कर डाटा रिकवर करने की बात भी हो रही है ताकि पूरा मामला सामने आ सके।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.